हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका studyhacks चैनल पे। जैसा कि आपको पता है कि अभी हमारी vocab की सीरीज चल रही है, जिसमें हम बात करते हैं vocab की एकदम बेसिक लेवल से। अगर आपको कुछ नहीं भी आता होगा, अगर आप नए नए हो, आप vocab सीखना चाहते हो, तो आपके लिए बेस्ट क्लास है, क्योंकि हम इसमें कुछ नया यूज करते हैं। क्या नया यूज करते हैं? तो इसमें हम नया यूज करते हैं Mnemonics टेक्निक्स और पिक्चर टेक्निक। बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन होते हैं जो वर्ड होते हैं एंटोसिनोनिम्स के, जो कि बहुत ही लंबे होते हैं, जिन्हें याद कर पाना थोड़ा सा डिफिकल्ट होता है। तो हम उसके क्या बना लेते हैं, Mnemonics बना लेते हैं। और बहुत सारे ऐसे वर्ड हैं जिसको मैं पिक्चर की हेल्प से बताता हूँ, ताकि आपको चीज़ें लंबे समय तक याद रहे। ठीक है, बहुत सारे आपको इडियम एंड फ्रेज मिलेंगे या वन वर्ड मिलेंगे, जिनको मैं किसी इंसिडेंट या स्टोरी के साथ रिलेट कर देता हूँ, ताकि आपको चीज़ें लंबे समय तक याद रहे। ठीक है, जैसे आप कोई भी चीज़ पिक्चर देखते हो या स्टोरी सुनते हो तो आपको लंबे समय तक याद रहता है। तो मैं vocab को उसी फॉर्म में आपको याद करवा देता हूँ कि क्लास के साथ साथ ही आपको सारी चीज़ें क्लियर हो जाती है। ठीक है, जब आप exam देने जाओगे, आपको जब वो क्वेश्चन दिखेगा तो अचानक से याद आएगा कि सर ने इस इमेज के साथ मुझे ये क्वेश्चन बताया था, इस Mnemonic के साथ इसको ऐसे याद करने बताया था, इसका Synonyms क्या-क्या होंगे, क्यों होंगे, ये सब बताया था। ठीक है, तो हमारी ये क्लास डेली कितने बजे होती है? तो फाइव पी एम पे होती है, Monday to Friday. Saturday Sunday special class लाता हूँ जो आप कमेंट करते हो। ठीक है, और सबसे बेस्ट तरीका हम जो पढ़ते हैं उसको प्रैक्टिस करने का वो है प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन। ठीक है, तो हम प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन भी आपको करवाता हूँ vocab के। ठीक है, आप देख पाए होंगे कि मैंने जितने भी क्लासेस करवाई हैं, ठीक है, कल से मैंने लेटेस्ट exam जो अभी हुई थी cgl की, उसके क्वेश्चन करवा रहा हूँ। तो आपको बहुत सारे क्वेश्चन रिपीटिव दिख रहे हैं जो मैंने क्लास में आपको करवा रखा था। ठीक है, तो आपके लिए चीज़ें आसान होती जाती है जब आप प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन साथ के साथ प्रैक्टिस कर लेते हो। ठीक है, तो अभी तक हमारी इकतालीस क्लास सक्सेसफुली कंडक्ट हो चुकी है। आज हमारा एपिसोड 42 है, आप यूँ कह सकते हो कि क्लास 42 है। तो अगर आपने अभी तक एक भी क्लास नहीं देखी होगी तो मैं सजेस्ट करता हूँ प्लेलिस्ट से जाएँ और सारी क्लासेस देखें, आपके लिए बहुत ही बेनिफिशियल होगा, आपको क्लास में बड़ा मजा आएगा। ठीक है, तो सिर्फ vocab ही इंपॉर्टेंट नहीं होता है किसी भी english exam में, उसके लिए क्या इंपॉर्टेंट होता है, english grammar के रूल्स भी। तो उनको ध्यान में रखते हुए मैं क्लास के बीच में एक सेक्शन लाता हूँ जहाँ पे मैं english grammar के इंपॉर्टेंट रूल भी आपको डिस्कस कर देता हूँ। तो ये एक कंप्लीट क्लास है बिगनर्स के लिए भी और जो पढ़े हैं कुछ उन्हें आता होगा उनके लिए भी। ठीक है, तो चलिए बिना देरी के अपने क्लास को शुरू करते हैं और जानते हैं क्या क्या नया है। तो जैसा कि आप हमारे क्लास के साथ जुड़े होंगे तो आपको पता होगा कि मैं हर क्लास के लास्ट में एक होमवर्क क्वेश्चन देता हूँ, ठीक है, जिसको आपको आंसर करने पड़ते हैं। तो, तो लास्ट क्लास के क्वेश्चन का आंसर किया सैम सचन ने और मधुलिका पाटिल ने। ठीक है, इन्होंने सही से आंसर किया। तो आप लोग भी लिमिटेड टाइम फ्रेम में आंसर करने की कोशिश करें ताकि आपका भी मैं इंक्लूड कर लूँ अगले दिन कमेंट। ठीक है, तो चलिए जान शुरू करते हैं अपना क्लास और जानते हैं आज का पहला वर्ड कौन सा है। तो आज का जो पहला वर्ड है वो कौन सा है। तो आज का जो पहला वर्ड है वो है कॉन्सॉर्ट। कॉन्सॉर्ट मतलब क्या होता है? सहचारी, ठीक है, जो आपके प्रॉब्लम आपके साथ सॉल्व कर दे, ठीक है, सॉर्ट आउट कर दे। कौन? वो जो मेरा प्रॉब्लम मेरे साथ सॉल्व कर देता है, सॉर्ट आउट कर देता, कॉन्सॉर्ट, ऐसे याद रखना, जो हमारा सॉर्ट कर दे क्या प्रॉब्लम साथ में, तो वो क्या हो जाएगा? सहचारी हो जाएगा। कौन सॉर्ट करेगा? तो आपका पार्टनर होगा, कंपेनियन होगा, मेट हो गए, ठीक है। तो ये सब क्या हो जाएंगे? इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे कॉन्सॉर्ट का। तो कॉन्सॉर्ट मतलब क्या होता है? सहचारी, ठीक है। और बात कर ले इसके Antonyms की, तो कौन हो जाएंगे? इनेमी, जो आपके दुश्मन होते हैं, ठीक है, इनेमी, फो, ये सब क्या हो जाएंगे? जो आपके दुश्मन होंगे वो आपका साथ नहीं देंगे, ठीक है। तो यही हो जाएंगे इसके एंटोनिम। आई होप आपको चीजें क्लियर हो गई होगी। आप पिक्चर से देख पा रहे हो कि इसका ये क्या है, कंपेनियन है, पार्टनर है, ठीक है। तो चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट वर्ड की तरफ। तो हमारा जो नेक्स्ट वर्ड है वो है कंस्ट्रेस, कंस्टर्नेशन। कंस्टर्नेशन मतलब क्या होता है? घबरा, ठीक है। तो हमारा जो नेक्स्ट वर्ड है वो है कंस्टर्नेशन। कंस्टर्नेशन मतलब क्या होता है? घबराहट, ठीक है। डिसमे, फ्राइट, हॉरर, ये सब क्या हो जाएंगे? इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे, ठीक है। जैसे गब्बर को देख के कैसे डर लगता है, तो ये बिल्ली क्या करा, भागो गब्बर आया, ठीक है। गब्बर आया तो क्या होगा, गब्बर को देख के क्या हो गई, घबराहट हो गई, कंस्टर्नेशन हो गया, ठीक है। तो कंस्टर्नेशन मतलब क्या होगा, घबराहट, ठीक है। अगर इसके Antonyms की बात कर ले तो हो जाएगा कामनेस, शांति, कॉन्फिडेंस। अगर आपके अंदर कॉन्फिडेंस है तो आप घबराओगे नहीं, ठीक है, आप शांत मन से रहोगे, ठीक है, तो शांति बनाए रखोगे। तो ये सब क्या हो जाएंगे, इसके Antonyms हो जाएंगे, ठीक है। आप पिक्चर से याद रखना कि गब्बर को देखा तो क्या होगी, घबराहट हो गई, भागने लगा, ठीक है। तो आपको चीजें ज्यादा लंबे समय तक याद रहेगी और क्लियर भी हो जाएगी। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट वर्ड है कॉन्स्ट्रेन। कॉन्स्ट्रेन मतलब क्या होता है, विवश करना, ठीक है। किसी भी चीज को आप विवश कर देते हो, क्या कर देते हो, रिस्ट्रिक्ट कर देते हो, रेस्ट्रेन, कर्ब, ये सब क्या हो जाएंगे, सिनोनिम्स हो जाएंगे, ठीक है। तो कॉन्स्ट्रेन क्या होगा कि किसी को आप स्ट्रेन में डाल रहे हो, ठीक है, किसी को आप सोच में डाल रहे हो, तो क्या कर रहे हो आप, उसको विवश कर रहे हो, ठीक है। तो कॉन्स्ट्रेन, किसी पे स्ट्रेस डाल रहे हो, मतलब क्या कर रहे हो आप, उसको विवश कर रहे हो। तो ऐसे याद रखना कॉन्स्ट्रेन का कि किसी को मैंने क्या किया, स्ट्रेस में डाल दिया, मतलब क्या किया, उसको विवश कर रहे हैं, ठीक है। तो रिस्ट्रिक्ट कर रहे हैं, रिस्ट्रेन कर रहे हैं, कर्व कर रहे हैं, ये सब क्या हो जाएंगे, इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे, ठीक है। देख पा रहे हो कैसे इसको टीज कर रहा है, इस बंदे को सभी लोग टीज कर रहे हैं, तो इसको क्या कर रहे हैं, विवश कर रहे हैं कि ये चिड़चिड़ा हो जाए, ठीक है, इसको इन्हें कुछ अच्छा शब्द सुना दे, ठीक है। तो यही हो जाएगा कंस्ट्रेन मतलब विवश करना। बात कर ली इसके Antonyms की, तो क्या हो जाएगा, फ्रीडम, परमिशन। अगर आपको आज़ादी हो, ठीक है, आपको छूट हो कुछ करने की, तो क्या होगा, आप विवश नहीं होंगे, ठीक है, अपने मन की करेंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट वर्ड है कॉन्स्ट्रेंट। कॉन्स्ट्रेंट मतलब क्या होता है, प्रतिबंध, कंट्रोल, लिमिटेशन, रिस्ट्रिक्शन। किसी भी चीज पे आप क्या कर लो, कंट्रोल कर लो, ठीक है, उसी को बोलते हैं कॉन्स्ट्रेंट।
मतलब प्रतिबंध लगा दो, किसी पे रिस्ट्रिक्शन लगा दो, लिमिटेशन कर दो, उसको लिमिट कर दो, तो क्या हो जाएगा, वो कंस्ट्रेंट हो जाएगा। देख पा रहे होंगे फोटो से कैसे इसको कंस्ट्रेंट कर दिया, इसको चेन आउट कर लिया, इसको चेन में बांध दिया गया, तो इसको क्या कर दिया, प्रतिबंधित कर दिया गया, किसी भी कार्य करने से प्रतिबंधित कर दिया, ठीक है। इसके ऊपर पूरा कंट्रोल पा लिया है। इसके एंटोनिम्स की बात करें तो एंटोनिम्स क्या हो जाएगा, फ्रीडम, लिबर्टी, ठीक है। और इसको हम आज़ाद कर दे तो ये इसके क्या हो जाएंगे एंटोनिम्स, आज़ादी, लिबर्टी मतलब क्या होती है, आज़ादी, ठीक है, फ्रीडम, लिबर्टी, आज़ादी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं, नेक्स्ट वर्ड क्या है। नेक्स्ट है कंसल्ट। कंसल्ट मतलब क्या आता है, राय लेना, ठीक है। किसी से आप कंसल्ट करते हो डॉक्टर से तो क्या करते हो, डॉक्टर की राय लेते हो उस चीज पे, ठीक है। डिस्कस, आस्क, पूछते हो, उससे डिस्कस करते हो, अपनी राय लेते हो, कंसल्ट करते हो डॉक्टर से, ठीक है। तो कंसल्ट मतलब क्या होता है, राय लेना, किसी का विचार राय लेते हो, उसी को बोलते हैं कंसल्ट। इसके एंटोनिम्स हो जाएंगे रिफ्यूज, डिक्लाइन। अगर आप किसी चीज को मना कर दे, किसी को राय ही नहीं दो, तो ये सब क्या हो जाएंगे, इसके एंटोनिम्स हो जाएंगे। रिफ्यूज मतलब होता है मना करना, ठीक है, डिक्लाइन कर देना, ठीक है। चलो नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट, जैसा कि आपको पता है कि हमारा वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन का सेशन होता है, ठीक है। तो लास्ट क्लास में मैंने आपसे यही वन वर्ड पूछा था कि द साउंड ऑफ क्रो, ठीक है। तो क्या होता है, काव। आपने कौवे की आवाज सुनी होगी, क्या होती है, काव काव करता है, ठीक है। अगर गाय की सुनी होगी तो क्या करता है, मो। कॉक की, कॉक की सुनी होगी तो क्रो करता है। एलिगेटर क्या करता है, हिस। गोरिल्ला ग्रंट, गुर्राता है, ठीक है। हिप्पोपोटामस की आपको पता है क्या होता है, येल्प होता है, ठीक है। तो ऐसे ही बहुत सारे जानवर के अलग अलग साउंड होते हैं, ठीक है। मैं पीडीएफ प्रोवाइड कर दूंगा तो आप उसे देख लेना, ठीक है। पीडीएफ आपको मिलेंगे कहाँ पे, आप डिस्क्रिप्शन लिंक में जाना, आपको Telegram का चैनल का लिंक होगा, वहां से जाकर पीडीएफ डाउनलोड कर लेना, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट है सीज फायर। सीज फायर क्या होता है, संघर्ष विराम, ठीक है। आपने सुना होगा कि सीज फायर हो गया, मतलब क्या होता है, a time when enemies agree to stop fighting, ठीक है। ऐसा समय आता है जब कि दुश्मन जो होते हैं वो सहमत हो जाते हैं कि नहीं नहीं अब बहुत हो गई लड़ाई, अब हम लड़ाई नहीं करेंगे, उसी को बोलते हैं सीज फायर, ठीक है। जब युद्ध होता है तो युद्ध के बीच में जो विराम होती है, संघर्ष विराम बोलते हैं, उसी को बोलते हैं सीज फायर, ठीक है। देख पा रहे होंगे सीज फायर हो गया तो कैसे ये लोग आराम से, फौजी लोग आराम से हैं कि नहीं अब युद्ध नहीं करना, अब विराम लेना है, अपने घर की तरफ जाना है, ठीक है। तो सीज फायर मतलब होता है संघर्ष विराम, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है सेलिबेसी। सेलिबेसी मतलब क्या होता है, ब्रह्मचर्य, ठीक है। द स्टेट ऑफ लिविंग और रिमेनिंग अनमैरिड, ठीक है। ऐसा स्टेट जब आप शादी नहीं करना चाहते हो तो उसी को बोलते हैं सेलिबेसी, ब्रह्मचर्य, ठीक है।
देख पा रहे होंगे इसको कैसे ये शादी से ऊपर उठ चुका है, तो ये ब्रह्मचर्य का जीवन अपना रहा है, ये लड़की भी ब्रह्मचर्य का जीवन अपना रही है, ठीक है। तो सेलिबेसी मतलब यही होता है ब्रह्मचर्य, ठीक है। नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है सेलर। सेलर मतलब क्या होता है? तहखाना, ठीक है। सेल आपको पता होगा, सेल क्या होता है, सेल स्पेस क्या होता है, प्रिजन होता है, ठीक है। और सेलर क्या होता है? तहखाना। तो पहले जो होते थे एंशिएंट टाइम में, तो जो सेल बनते थे वो तहखाने में होते थे, सबसे डाउन होते थे, इसलिए सेलर मतलब क्या होता है? तहखाना। Underground place for storing wine और अदर प्रोविजन, ठीक है। एक अंडरग्राउंड प्लेस होता है जहाँ पे हम लोग क्या स्टोर करते हैं, वाइन या फिर कोई और भी चीजें जहाँ पे स्टोर करते हैं, उसी को बोलते हैं तहखाना, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है सिमेट्री। सिमेट्री क्या होता है? कब्रिस्तान, ठीक है। अ लार्ज ब्यूरियल ग्राउंड, ठीक है, जहाँ पे दफनाया जाता है लोगों को, ठीक है, कब्रों को, वो क्या होता है? कब्रिस्तान, ठीक है, उसी को बोलते हैं सिमेट्री, ठीक है, कब्रिस्तान। चलिए इसके सिनोनिम्स क्या हो जाएंगे? ग्रेवयार्ड, ठीक है। ग्रेवयार्ड मतलब भी क्या होता है? कब्रिस्तान होता है, और सिमेट्री मतलब भी क्या होता है? कब्रिस्तान। और लार्ज ब्यूरियल ग्राउंड, ठीक है, जहां लोगों को दफनाया जाता है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट, जैसा कि आपको पता है कि इडियम एंड फ्रेजेस के सेशन होते हैं, ठीक है। तो आज का जो पहला इडियम है वो है बी लेफ्ट स्ट्रैंडेड, मतलब क्या है? फंसे रहना, ठीक है। Unable to live somewhere because of a problem. अगर कोई प्रॉब्लम आ जाए तो आप वहां से नहीं जा पाते हो, कहीं भी उस जगह से कहीं भी नहीं जा पाते हो, तो आप क्या हो जाते हो, उसमें फंस जाते हो, ठीक है। तो इसी को बोलते हैं बी लेफ्ट स्ट्रैंडेड, मतलब फंसे रहना। आपने देखा होगा कि कोविड के टाइम में कैसे लोग जहां थे वहीं फंस गए थे, ठीक है, इधर से उधर जा नहीं पा रहे थे, ट्रांसपोर्टेशन उन्हें नहीं मिल पा रही थी, उन्हें बहुत सारी सुविधा नहीं मिल पा रही थी, तो वो क्या थे, जहां थे वहीं फंस जा रहे थे, जिस स्टेट में जिस प्लेस में थे वहां पे फंस जा रहे थे, तो वही बोलते हैं बी लेफ्ट स्ट्रैंडेड, मतलब फंसे रहना, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है बी ऑफ। बी ऑफ मतलब क्या है? भाग जाना, टू गो अवे, ठीक है। जब आप किसी भी चीज से क्या करते हैं, भाग जाते हो, तो क्या बोलते हैं? बी ऑफ, मतलब टू गो अवे, ठीक है। जब छुट्टी होती है तो क्या करते हो आप, क्लासरूम से तेजी में क्या करते हो, भाग जाते हो, ठीक है, तो बी ऑफ होगा, मतलब टू गो अवे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है बी ऑन हाई अलर्ट, मतलब क्या है? चौकन्ना रहना। अगर आप किसी भी चीज पे हाई अलर्ट पे हो तो मतलब क्या हो, बहुत ही अटेंटिव हो, ठीक है। तो be watchful and ready to take action, ठीक है। आप बहुत ही चौकन्ने रहते हो और एक्शन लेने के लिए हमेशा तैयार रहते हो, तो आपको क्या बोलते हैं? बी ऑन हाई अलर्ट, ठीक है। आप बड़े ही हाई अलर्ट पे हो, ठीक है, बहुत चौकन्ने हो, ठीक है।
चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है बी ऑन द एयर, ठीक है। अगर आप हवे में हो मतलब क्या है कि आप रेडियो या टीवी पे आ रहे हो, ठीक है, तो बी ऑन द एयर मतलब क्या होता है, रेडियो पर या टीवी पर आना, ठीक है, ब्रॉडकास्ट ओवर रेडियो और ऑन टीवी, ठीक है। अगर आप कुछ अच्छा काम करते हो, ठीक है, आपका इंटरव्यू लिया जाता है, तो क्या होता है, बी ऑन द एयर. आप क्या आते हो, रेडियो पे आते हो, टीवी पे आते हो, तो उसी को बोलते हैं जब आप हवे में हो, ठीक है, बी ऑन द एयर. तो क्या होगा, आप रेडियो पर हो या फिर टीवी पर हो, ठीक है। जब मैच होता है, क्रिकेट मैच, तो क्या होता है, वो लाइव होता है, तो ब्रॉडकास्ट होता है, तो क्या बोलते हैं उसको, बी ऑन द एयर, ठीक है। रेडियो पे क्या बोलते हैं, लाइव ऑन द एयर, ठीक है, मतलब सेम ही है कि रेडियो या टीवी पे आना, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है be on the square. Square मतलब आपको बताया था ऑनेस्ट से होता है, ठीक है। तो आप अगर स्क्वायर पे हो, ठीक है, तो मतलब क्या हो, आप ईमानदारी से काम कर रहे हो, ठीक है, ईमानदारी से काम करना। बी ऑन स्क्वायर मतलब क्या होता है, ईमानदारी से काम करना। To act and speak honestly, ठीक है, आप क्या करते हो कि ईमानदारी से अपने कार्य को करते हो या कुछ बोलते हो तो ईमानदारी से बोलते हो, ठीक है। एक और बताया था आपको याद होगा, फेयर एंड स्क्वायर, ठीक है, इसका भी मतलब क्या होता है, ईमानदारी से, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट, जैसा कि आपको पता है एक पेंडोरा बॉक्स होता है जिसको हम भानुमति का पिटारा कहते हैं, जिनको की लेके जाते हैं और उसको ओपन करते हैं। तो उसको ओपन करते हैं तो उसमें से क्या निकलता है, अगर आप हमारे क्लास का बने होंगे तो आपको पता होगा उसमें से क्या निकलता है। अगर आप न्यू है तो मैं बता दूं कि जब ये ओपन होता है तो इसमें से कोई डिजीज नहीं निकलता, इसमें से बहुत ही अच्छी चीज निकलती है। वो क्या निकलती है, तो हंड्रेड गोल्डन रूल, किस चीज के, तो english grammar के। इसका यूज कहाँ आता है, तो इसका यूज आता है एरर डिटेक्शन और सेंटेंस इंप्रूवमेंट के क्वेश्चन को सॉल्व करने में, ठीक है। एक साथ तो हम सौ रूल तो डिस्कस नहीं कर सकते, अगर सौ रूल डिस्कस करते तो क्लासेस लंबी हो जाएगी और आपको चीजें समझ में जल्दी नहीं आएगी, आप उस पर बेस्ड क्वेश्चन प्रैक्टिस भी नहीं कर पाओगे, आपके लिए हेक्टिक हो जाएगा, ठीक है। तो इसलिए मैं डेली एक एक रूल आपको डिस्कस करवाता हूँ, हर क्लास के साथ एक एक इंपॉर्टेंट रूल डिस्कस करवा देता हूँ। अभी तक हमने नाउन, प्रोनाउन, वर्ब का कर लिया रूल, अभी हम एडजेक्टिव की रूल्स की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो अभी तक हमने 41 रूल्स डिस्कस कर लिए हैं जो कि बहुत ही बेनिफिशियल है, आपके exam में इससे डायरेक्ट क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। तो आज का रूल क्या कह रहा है जान लेते हैं। तो आज का रूल कह रहा है कि each is use in speaking of two और मोर थिंग, ठीक है। ईच का जो प्रयोग होता है वो बोलने के रूप में होता है, कितने लोगों के लिए, तो दो या दो से ज्यादा चीजें हो, लोग हो, तो उनके लिए हम क्या ईच का यूज कर सकते हैं। और जो एवरी होता है, every is use only in speaking of more than two, ठीक है। ईच जो है वो दो लोगों के लिए या दो से ज्यादा लोगों के लिए या जो ज्यादा थिंग्स के लिए भी यूज कर सकते हैं, लेकिन जो एवरी होता है वो हमेशा दो से ज्यादा के लिए ही यूज होगा, ठीक है। दो के लिए आप यूज नहीं कर सकते एवरी, दो के लिए क्या यूज करोगे, ईच, या दो से ज्यादा है फिर भी आप ईच कर सकते हो, लेकिन एवरी रेस्ट्रिक्टेड है कि वो दो से ज्यादा के लिए ही यूज होगा, ठीक है। एग्जाम्पल से समझते हैं कि आखिर क्या क्या आ रहा है।
तो क्या कह रहा है कि every of the two boys will be will get a prize, ठीक है, every of the two boys will get a prize, ठीक है। तो अभी बताया कि दो या दो से अधिक भी होंगे तो उनके लिए क्या यूज होगा, ईच होगा। तो यहाँ पे क्या यूज किया, एवरी, तो क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। तो सही क्या हो जाएगा, each of the two boys will get a prize, ठीक है। तो आप ये ध्यान रखना कि दो होंगे तो वहाँ पे ईच का यूज करना, दो से ज्यादा हो उसके लिए भी ईच का यूज करना, लेकिन एवरी का यूज दो के लिए नहीं होगा, दो से ज्यादा जब यहाँ पे, अ, पर्सन होंगे या थिंग्स होंगे तभी यूज होगा, ठीक है। तो आई होप आपको चीजें क्लियर हो गई होगी। तो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट बात करते हैं। तो नेक्स्ट हम बात करेंगे प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन, ठीक है। 14 जुलाई के शिफ्ट फर्स्ट की बात कल हम लोगों ने कर ली थी, आज हम बात करेंगे शिफ्ट 2 की क्वेश्चन, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन क्या है, आपको एंटोनिम्स बताना है कंपेल का। 10 सेकंड मिलेंगे आपको आंसर करने के लिए, फटाफट आंसर कीजिएगा। चार ऑप्शन है, डेमूर, ऑब्सक्योर्ड, कन्फेस्ड, इंड्यूस्ड, ठीक है। फटाफट आंसर करेंगे आप लोग। तो इसी के साथ टाइम अप हो चुका है। आई होप आप सभी लोगों ने सही से आंसर कर दिया होगा, ठीक है। तो इसका जो सही एंटोनिम्स होगा वो होगा इंड्यूस, ठीक है। कंपेल मतलब क्या होता है, मजबूर करना, ठीक है। किसी को आप फोर्स कर देते हो, फोर्स करना, इंपेल करना, ठीक है, मजबूर कर रहे हो, इंपेल, पुश, ठीक है, ये सब क्या हो जाएंगे, इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। डेमूर मतलब क्या होता है, आपत्ति, ठीक है। अगर आपको किसी भी चीज से आपत्ति हो तो उसको क्या बोलते हो, डेमूर, ठीक है, आपत्ति प्रकट करना, ठीक है। तो आपत्ति कब आती है, जब आप किस पे क्या करते हो, ऑब्जेक्ट कर देते हो। आपत्ति आएगी तो क्या करोगे, ऑब्जेक्शन लगाओगे, ऑब्जेक्ट करोगे, ठीक है। और क्या करोगे, आपत्ति आएगी तो प्रोटेस्ट करोगे। तो ये भी इसके क्या हो जाएंगे, सिनोनिम्स हो जाएंगे, ठीक है। ऑब्सक्योर मतलब क्या होता है, जो कि स्पष्ट न हो, ठीक है, अस्पष्ट कर सकते हो, अनक्लियर हो, ठीक है, डार्कन हो, ठीक है। और कोई भी चीज अंधेरा होगा तो क्या होगा, क्लियर नहीं होगा, ठीक है, या फिर उसमें बी क्लाउड हो, तो ये सब क्या हो जाएंगे, इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे, ठीक है। कन्फेस्ड मतलब आपको पता है स्वीकार करना, जब किसी भी चीज को एक्सेप्ट करते हो तो क्या बोलते हैं, कन्फेस करते हो, ठीक है। जैसे कन्फेस करते हो आप चर्च में जाते हो तो कन्फेस करते हो अपने क्राइम को, ठीक है, या आप जो सिन करते हो, पाप करते हो उसको, तो कन्फेस मतलब क्या होता है, स्वीकार करना, ठीक है। एक्सेप्ट बोल सकते हो, एडमिट बोल सकते हो, ठीक है, एडमिट, एक्सेप्ट, ये सब क्या हो जाएंगे, इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। एवो, ठीक है, ये सब इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। इंड्यूस मतलब होता है क्या, प्रेरित करना, ठीक है। कंपेल मतलब क्या था, फोर्स करना। आप किसी को फोर्स करो तो उसका अपोजिट क्या है कि आप उसको प्रेरित कर रहे हो, फोर्स नहीं करो, उसको प्रेरित कर रहे हो, इंड्यूस कर रहे हो, ठीक है, एडमायर कर रहे हो, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है आपको ईडियम का मतलब बताना है। ईडियम क्या है, टू किक द बकेट, बहुत ही इजी ईडियम है, चार ऑप्शन है, to be ill, to be sad, to be happy, to die, ठीक है। बहुत बार पूछा है ssc ने।
तो इसी के साथ टाइम अप हो चुका है। आई होप आप सभी लोगों ने सही से आंसर कर दिया होगा, ठीक है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा टू डाई, ठीक है। टू किक द बकेट मतलब क्या होता है, टू डाई, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट आपको एंटोनिम्स बताना है एडेज का। एडेज का एंटोनिम्स बताना है, चार ऑप्शन है, ठीक है। मिसकंस्ट्रक्शन, रिब्यूक, डेयर, एडिक्शन। फटाफट आंसर करेंगे। इसी के साथ टाइम अप हो चुका है, ठीक है। तो मैं बता दूं एडेज मतलब क्या होता है, कहावत। इसको आप क्या बोल सकते हो, सेइंग्स, ठीक है, सेइंग बोल सकते हो, ठीक है, सेइंग। और क्या बोल सकते हो, प्रोवर्ब्स, ठीक है, प्रोवर्ब। ये सब क्या होता है, कहावत, ठीक है। एडेज मतलब क्या होता है, कहावत, सेइंग, प्रोवर्ब, ठीक है। तो इसका जो सही एंटोनिम्स पूछा है तो वो क्या हो जाएगा, इसका जो सही एंटोनिम्स हो जाएगा वो होगा मिसकंस्ट्रक्शन। मिसकंस्ट्रक्शन मतलब क्या होता है, गलत समझना, ठीक है। कहावत जो होती है वो क्या होती है, सही होती है हमेशा। प्रोवर्ब बोल सकते हो आप इसको, क्या बोल सकते हो, पोजी बोल सकते हो, तो ये सही होती है। तो मिसकंस्ट्रक्शन मतलब क्या होता है, गलत समझना, ठीक है। आप किसी भी चीज को मिसकंसेप्ट कर देते हो, मिसजज कर देते हो, ठीक है, क्या हो जाएगा, मिसजज। और क्या बोल सकते हो, मिसअंडरस्टैंड, ठीक, ये सब क्या हो जाएंगे, इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे मिसकंस्ट्रक्शन, ठीक है। कहावत और रिव्यू जो सेइंग्स होते हैं वो क्या होते हैं, सही होते हैं, ठीक है। और मिसकंस्ट्रक्शन इसके क्या हो जाएंगे, एंटोनिम, जो कि आपको गलत समझाए, ठीक है। कहावत या प्रोवर्ब आपको सही सही बातें बताते हैं, ठीक है। और मिसकंस्ट्रक्शन क्या गलत है, जब आप गलत समझ लेते हो, किसी चीज को मिसजज कर लेते हो, ठीक है। रिव्यू मतलब आपको बता रखा हूँ डांट फटकार लगाना, ठीक है, डांट फटकार आपको बता रखा हूँ क्या होगा, चाइड, स्कॉल्ड, ठीक है, ये सब रेप्रीमेंड, ये सब आपको मैं बता रखा हूँ। डेयर मतलब क्या होता है, हिम्मत करना, ठीक है। डेयर मतलब साहस करना, हिम्मत करना, ठीक है। आप इसको बोल सकते हो प्रिज्यूम, ठीक है। और एक और होता है डेयर से, ठीक है, डेयर से, ये सब क्या हो जाएंगे, इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। एडिक्शन मतलब क्या होता है, लत, ठीक है। आपको किसी भी चीज की लत लग जाती है तो उसको क्या बोलते हैं, एडिक्शन, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट आपको एंटोनिम्स बताना है किसका, कैलोस का, ठीक है। चार ऑप्शन है, rationalistic, unsympathetic, sympathetic, non diplomatic, ठीक है। तो फटाफट आंसर करेंगे। तो इसी के साथ टाइम अप हो चुका है, ठीक है। इसका जो करेक्ट एंटोनिम्स हो जाएगा, ठीक है, कैलोस का जो करेक्ट एंटोनिम्स हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, सिंपैथेटिक, ठीक है। कैलोस मतलब क्या होता है, कैलोस मतलब होता है कठोर, ठीक है, हार्ड, हार्श, ये सब क्या है, इसके सिनोनिम्स है। आप बोल सकते हो रिजिड बोल सकते हो, और क्या बोल सकते हो, स्टिफ बोल सकते हो, ये सब क्या हो जाएंगे, इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। रेशनलिस्टिक मतलब क्या होता है, तर्कवादी, जो तर्क दे, लॉजिकल, ठीक है, जो चीज लॉजिकल हो, रेशनलिस्टिक हो, ठीक है, तर्कवादी हो, ठीक है। अनसिम्पैथेटिक मतलब क्या होता है, मतलब क्या होता है, कुरूप, अगली, जिसमें कोई दया भाव ना हो, अगली हो, ठीक है, मिसहैपन हो, ठीक है, ये सब क्या हो जाएंगे, इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। और क्या बोल सकते हो आप इसको, चंकी, ठीक है, चंकी, ये भी क्या हो जाएंगे, इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। और सिंपैथेटिक मतलब क्या होता है, सहानुभूति, ठीक है, सिंपैथी मतलब क्या होता है, सहानुभूति, तो सिंपैथेटिक मतलब होता है सहानुभूति, ठीक है। आप इसको क्या बोल सकते हो, सॉलिडेट, सॉलिडरी, ठीक है, सॉलिडरी भी क्या है, इसके सिनोनिम्स है। और नॉन डिप्लोमेटिक मतलब क्या होता है, गैर राजनयिक, ठीक है। नेक्स्ट आपको सिनोनिम्स बताना है किसके, रेडी के, ठीक है। चार ऑप्शन है, प्रिपेयरिंग, लिसनिंग, ऑर्गेनाइज, इक्विप्ड, ठीक है। आई होप आप सभी लोगों ने आंसर कर ही दिया होगा, फटाफट आंसर करेंगे, इजी वर्ड है। तो इसी के साथ टाइम अप हो चुका। आई होप सभी लोगों ने सही से आंसर कर दिया होगा। तो रेडी का जो सिनोनिम्स हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, प्रिपेयरिंग, ठीक है। रेडी मतलब क्या होता है, तैयार करना, प्रिपेयर मतलब भी क्या होता है, तैयार करना, तो इसका सही सिनोनिम्स हो जाएगा प्रिपेयरिंग, ठीक है। लिसनिंग मतलब क्या होता है, सुनना, ठीक है। ऑर्गेनाइज मतलब क्या होता है, संगठित, ठीक है। आप किसी भी चीज को क्या कर दे, यूनिफाइड कर दे, ऑर्गेनाइज कर दे, तो क्या कह सकते हो आप, यूनिफाइड, ठीक है। और क्या बोल सकते हो, क्लोजली नीट, ठीक है, क्लोजली नीट, कोई भी चीज क्लोज क्लोज बुना होगा तो क्या होगा, एक ऑर्गेनाइज मैनर में होगा, ठीक है। तो ऑर्गेनाइज का ये भी सिनोनिम्स हो जाएगा क्लोजली नीट, ठीक है। इक्विप्ड आपको पता है, इक्विप्ड मतलब क्या होता है, लेस, किसी भी चीज से आप लेस हो, फर्निश्ड हो, ठीक है, फर्निश्ड हो जाएगा इसका क्या सिनोनिम्स, ठीक है। लिसनिंग मतलब सुनना, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट आपको सिनोनिम्स बताना है किसका, हॉस्टाइल का, ठीक है। चार ऑप्शन है, प्लीजेंट, हॉस्पिटेबल, एम्पैथेटिक, अनफ्रेंडली। तो इसी के साथ टाइम अप हो चुका। आई होप आप सभी लोगों ने सही सही सिनोनिम्स बता दिया हो। तो हॉस्टाइल का जो सही सिनोनिम्स हो जाएगा वो क्या होगा, अनफ्रेंडली। ये मैं आपको बहुत बार बता चुका हूँ। हॉस्टाइल कौन होता है, जो शत्रुतापूर्ण हो, ठीक है, तो क्या बोल सकते हैं आप इसको, अनफ्रेंडली, ठीक है। प्लीजेंट मतलब क्या होता है, सुहावना, जो आपको ईजफुल लगे, डिलाइटफुल लगे, ये सब मैं प्रीवियस क्लास में करवा रखा हूँ। हॉस्पिटेबल भी करवा रखा हूँ, मतलब क्या होता है, हॉस्पिटेबल मतलब मेहमान नवाजी, ठीक है, मेहमान नवाजी जो होती है उसी को बोलते हैं हॉस्पिटेबल, ठीक है।
इम्पैथेटिक मतलब क्या होता है? सहानुभूति, ठीक है। आप किसी के प्रति जो सहानुभूति दिखाते हो उसी को बोलते हैं इम्पैथेटिक, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं कि नेक्स्ट हमारा वर्ड क्वेश्चन क्या था। तो नेक्स्ट क्या आ रहा है, आपको एंटोनिम्स बताना है ऑप्टिमिस्टिक का, ठीक है। चार ऑप्शन मिलेंगे, स्टे, इंसिडेंट, पॉजिटिव, ग्लूमी। फटाफट आंसर करेंगे। तो इसी के साथ टाइम अप हो चुका। आई होप आप सभी लोगों ने सही से आंसर कर दिया होगा। तो ऑप्टिमिस्टिक कौन होता है? आशावादी, ठीक है। आपको मैं इसका सिनोनिम्स बता रखा हूँ, होपफुल, ठीक है। ऑप्टिमिस्टिक है तो क्या होगा, आशावादी है तो क्या होगा, होपफुल होगा। इसका जो करेक्ट एंटोनिम्स हो जाएगा क्या हो जाएगा, ग्लूमी, ठीक है। मतलब क्या, उदास, जो जिसमें निराशा भरा हो, ठीक है। स्टे मतलब क्या होता है, रहना, ठीक है। स्टे मतलब रहना, रिमेन, लीव, ठीक है, रिमेन, लीव, और क्या बोल सकते हो आप, स्टॉप। अगर आप रह रहे हो कहीं पे तो क्या हो जा रहे हो, स्टॉप हो जा रहे हो, ठीक है। इंसिडेंट मतलब क्या होता है, घटना, ठीक है। इवेंट बोल सकते हो आप, कोई भी इवेंट होगा, टेपर होगा, फेनोमेना होगा, ठीक है। तो ये सब क्या हो जाएंगे, इसके सिनोनिम्स हो जाएगा, फेनोमेना, ठीक है, कोई फेनोमेना होगा। पॉजिटिव मतलब क्या होता है, सकारात्मक, ठीक है। ग्लूमी मतलब उदास, आपको बता रखा हो, सलेन, सॉरोफुल, ठीक है, मेलनकोली, ये सब क्या है इसके सिनोनिम्स है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट आपको वन वर्ड बताना है इस ग्रुप ऑफ वर्ड के लिए। A person who believes that laws and governments are not necessary, ऐसा पर्सन जिसको विश्वास हो कि लॉ और गवर्नमेंट नेसेसरी नहीं है, ठीक है। चार ऑप्शन है, एंटागोनिस्ट, एंटीक्राइस्ट, एनार्चिस्ट, एडवर्सरी। फटाफट आंसर करेंगे। इसी के साथ टाइम अप हो चुका। आई होप आप सभी लोगों ने सही से आंसर कर दिया होगा। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो क्या होगा, एनार्चिस्ट, ठीक है। एनार्चिस्ट वो, वो होता है जो अराजकता फैलाता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट आपको ईडियम का मतलब बताना। ईडियम है मिस द बोट, बहुत बार ssc ने पूछा, इजी है। Missing a good opportunity, missing your medium of travel, missing good moments of your life, being too late, ठीक है। इसी के साथ टाइम अप हो चुका। आई होप आप सभी लोगों ने सही से आंसर कर दिया होता। मिस द बोट मतलब क्या होता है, मिसिंग अ गुड अपॉर्चुनिटी, ठीक है। आपको कहीं जाना था बहुत ही अच्छा कार्य के लिए और आपने क्या किया, एक लास्ट बोट था उसको भी मिस कर दिया, तो आपने क्या मिस किया, गुड अपॉर्चुनिटी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट आपको इस ग्रुप ऑफ वर्ड के लिए ओ डब्ल्यू एस बताना है, ठीक है। A person who is hundred years old और मोर, ठीक है, फिगर से देख पा रहे होंगे, ठीक है, जो कि सौ साल या सौ साल से ज्यादा ओल्ड हो उसको क्या बोलते हैं। तो आपको कब से कब तक कमेंट करना है, तो पांच बज के तीस पी एम से लेके ten P M same day आपको क्या करना है, कमेंट करना है। तब मैं आपकी कमेंट को अगले दिन इंक्लूड करूंगा, ठीक है। आंसर करना कमेंट में आप कि इसका आंसर, राइट आंसर क्या होगा, ठीक है।
तो आज के लिए बस इतना ही। आज का क्लास आपको कैसा लगा, अगर अच्छा लगा हो तो लाइक कर दे, ठीक है, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अपने दोस्तों में शेयर कर दें और कमेंट में अपना आंसर बताना ना भूलें आज के क्वेश्चन का, ठीक है, और अपना स्कोर भी जरूर से जरूर शेयर करें, ठीक है। तो मिलते हैं फिर अगले क्लास में, कुछ नया लेने लेके आऊंगा, ठीक है। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, टेक केयर।